हेलो एवरीवन, स्वागत है हमारे चैनल RK Rai Sir में। तो आज हम आपको अंग्रेजी व्याकरण मींस englishgrammar के उस टॉपिक पर लेके चलते हैं जो अत्यंत महत्वपूर्ण है, means it is very very important for class-9th, class-10th, class-11th and also twelfth. So students, आपको हमारी इस वीडियो में बने रहना है, टॉपिक का नाम जानना है तो फिर बने रहिए अंत तक। टॉपिक रहेगा हमारा सो that का प्रयोग, सो खाली मतलब गैप देकर फिर दैट का प्रयोग, और उसके बाद में सो that की जगह पर हम टू टू का प्रयोग कैसे करें। तो आपको ये टॉपिक बिल्कुल क्लियर हो जाएगा यदि आप अंत तक हमारी ये वीडियो देख लेंगे। और जल्दी से चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, जो नए हैं हमारे चैनल पर, और जो पुराने हैं तो वो तो सब्सक्राइब करे ही हैं, और बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा, क्योंकि हम जो नए अपडेट देंगे आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक पे हम वीडियो बनाएंगे। आपकी एग्जाम्स आ रही हैं पास में, तो चिंता करने की नहीं है बिल्कुल बात, क्योंकि हम हैं आपके साथ। तो लाइक कर दीजिए वीडियो को। चलते हैं सो that के प्रयोग और टू टू के प्रयोग की तरफ।
तो स्टूडेंट्स, हम आ गए हैं अपनी स्क्रीन पर, जहां पर हम देख रहे हैं सो that और टू टू का प्रयोग। तो हमें बड़े ध्यान से देखना है कि सो that और टू टू का प्रयोग हम कैसे करेंगे। तो स्टूडेंट्स, आप बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। तो देखिए, यूज ऑफ सो that, ये जो यूज ऑफ सो that है, इसका जो यूज है वो हम इतना और फिर, अ, कोई शब्द आएगा और उसके बाद में की, की के बाद अगला सेंटेंस रहेगा। तो आपको ये चीज़ समझनी है, ठीक है। तो इसको हम समझते हैं बड़े ध्यान से कि इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं, किस, किस प्रकार के सेंटेंस सो that का यूज करके बनाए जाएंगे। तो जैसे कि यहाँ एक सेंटेंस लिखा हुआ है, पहला सेंटेंस जो हमने लिया है एग्जाम्पल, कि वह बहुत कमज़ोर है, वह चल नहीं सकता। तो इसका हम जो जनरली जैसा बनता है वैसा हम बना देंगे, वह बहुत कमज़ोर है, ही is very weak. तो ये बन गया हमारा ही is very weak. और हमने यहाँ देख लिया है कि इसका ये बन गया he is very weak. अब वह चल नहीं सकता तो ही can not, he can not walk, ये हो गया हमारा सेंटेंस, ठीक है ना। तो अब हमें इस सेंटेंस में यहाँ लिखा है रीराइट यूजिंग सो that, इसको हम सो that का यूज करके रीराइट करना है इस सेंटेंस को। तो देखो बड़ा सिंपल तरीका है कि जो सेंटेंस इस ये लिखा है ही is very weak, तो ही is very weak में जो वीक वेरी शब्द है उस वेरी को हम हटा देंगे और उस वेरी की जगह पे हम क्या यूज कर देंगे, सो का यूज कर देंगे, तो हो जाएगा ही is so weak. अब हमें फुल स्टॉप हटा देना है, जो फुल स्टॉप लगा है यहाँ पे इसको हम हटा के दैट लगा देंगे। क्या लगा देंगे, दैट लगा देंगे। और फिर अगला जो सेंटेंस है उसका हम पहला लेटर स्मॉल करके उसको ज्यों का त्यों लिख देंगे। तो स्टूडेंट्स बड़ा ही आसान है ये, तो हमें कर देना है। हमारा जो नया सेंटेंस बन जाएगा वो क्या रहेगा, ये रहेगा कि he is so weak that he can not walk. मतलब इसका अर्थ ये हो जाएगा वह इतना वीक है, मतलब वह इतना कमजोर है कि वह चल नहीं सकता है, ठीक है ना। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा।
अब हम एक और सेंटेंस ले लेते हैं, वह बहुत होशियार है, वह यह सवाल हल कर सकती है, ठीक है ना। तो वह बहुत होशियार है, सो इसका क्या बन जाएगा, she is very intelligent, she is very intelligent, ये तो बन गया वह बहुत होशियार है। अब वह यह सवाल हल कर सकती है, she can solve this sum, ठीक है ना, ये बन गया। अब हमें इस सेंटेंस को रीराइट करना है, क्या करना है, रीराइट करना है, काय का यूज करके, काय का यूज करके, rewrite using, using so that, ठीक है ना, सो that का यूज करके हमें इस सेंटेंस को रीराइट करना है। सो रीराइट करने के लिए अभी के अभी जैसा हमने यहाँ समझाया है पहले सेंटेंस में कि आपको वेरी को हटा करके सो लगा देना है और बाकी सेम टू सेम लिखना, कोई चेंज नहीं करना है बाकी में, ठीक है ना। बाकी जो सेंटेंस है इसमें कोई चेंज नहीं करना है। फिर इसके बाद में जो फुल स्टॉप है, इस फुल स्टॉप की जगह पे आपको क्या लगा देना है, दैट लगा देना है। उसके बाद में ध्यान रखना है कि पहला लेटर जो है अगले सेंटेंस का वो स्मॉल बनेगा, स्मॉल बना देना है। देखो एस यहाँ कैपिटल है, इस एस को हमने यहाँ स्मॉल कर दिया, बाकी सेम टू सेम लिख देना है, कोई दिक्कत नहीं। तो ये बन गया she is so intelligent that she can solve this sum, ठीक है ना, वह इतनी इंटेलिजेंट है कि वह यह सवाल कर सकती है, ठीक है। तो समझ में आ गया, I hope आपको समझ में आ ही गया होगा, ठीक है ना। नहीं आया समझ में तो बिल्कुल फिर से इस वीडियो को देख लीजिए बैक करके और समझ लीजिए, क्योंकि अगला जो थर्ड सेंटेंस है वो आपको सो that का यूज करके रीराइट करना है। वो कहाँ करना है सर, तो आपको हमारे वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाकर के उस कमेंट बॉक्स को भर देना है सही आंसर से, ठीक है ना। तो जो हमारा जो सेंटेंस है, रमेश बहुत गरीब है, वह मकान नहीं खरीद सकता है, तो Ramesh is very poor, Ramesh is very poor, he can not buy a house. तो आपको इसको बनाना है क्या का यूज करके, आपको ये सेंटेंस रीराइट करना है, रीराइट करना है यूजिंग, यूजिंग सो that. यहाँ आपको सो that का यूज करके इसको सेंटेंस को फिर से लिखना है। तो जैसा हमने बताया है डियर, वैसा आप इसको बनाएं और जल्दी से कमेंट बॉक्स को भर दें। चलिए फिर हम देखते हैं अपना टू टू का यूज कैसे करेंगे सो that की जगह पर, ठीक है ना। तो स्टूडेंट अब हम बता रहे हैं आपको सो that की जगह पर टू टू का प्रयोग। तो सो that, so that जो सेंटेंस में आएगा उसकी जगह पे हमें टू टू का प्रयोग अब करना है। तो आपको कुछ नहीं करना है, सो की जगह पे आपको ये टी डबल ओ टू लिख देना है सेंटेंस में और दैट की जगह पे आपको टी ओ टू लिख देना है सेंटेंस में। बस इतना सा काम करना है और थोड़ा सा उसमें चेंज होता है वो हम आपको बताते हैं कि क्या चेंज होता है, बने रहना है। तो देखिए यहाँ जो सेंटेंस दिया गया है, जैसे कि हमारा जो सेंटेंस है, ये सेंटेंस है हमारा कि ही इज सो वीक, ठीक है ना, he is so weak that he can not walk. तो हमें जो सो है, इस सो की जगह पे क्या लगाना है, टी डबल ओ टू लगाना है। क्या लगाना है, टी डबल ओ टू लगाना है। और हमें दैट की जगह पे क्या लगाना है, टी ओ टू लगाना है, ठीक है ना। अब हमें क्या करना है, आपको अभी इतना सा समझ लेना है कि सो की जगह पे हमें टी डबल ओ टू लगाना है और दैट की जगह पे हमें टी ओ टू लगाना है। बाकी अभी आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। आगे के सेंटेंस में ऐसे ही हमें क्या कर लेना है, यहाँ पे अगला जो सेंटेंस है हमारा, हमारा सेंटेंस क्या है, यहाँ लिखा है शी इज सो इंटेलिजेंट। क्या लिखा है, शी इज सो इंटेलिजेंट। तो हमें सो की जगह पे क्या करना है, अब भी अब भी तो हमने बताया है कि सो की जगह पे हमें टी डबल ओ टू लगाना है और दैट की जगह पे हमें क्या करना है, टी ओ टू लगाना है, ठीक है ना। अब आपको ये पता होना चाहिए कि इस टू के बाद में, इस टू के बाद में वर्ब का हमेशा कैसा फॉर्म आता है, फर्स्ट फॉर्म आता है। तो इसमें देखना है कि इस टू के बाद में सी, ये सी का वर्ब का फर्स्ट फॉर्म नहीं है तो इसको हम हटा देंगे, ठीक है ना। कैन, कैन वर्ब का फर्स्ट फॉर्म नहीं है तो हम इसको हटा देंगे। सॉल्व, तो सॉल्व वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है तो हम इससे आगे ये पूरा सेंटेंस लिख देंगे। तो इसका कैसा बन जाएगा, she is too intelligent to solve this sum, ठीक है ना। तो इस टाइप से आपको समझना है। और ज़्यादातर ये जो सेकंड पार्ट रहेगा वो नेगेटिव सेंटेंस का रहेगा, क्योंकि जो टू टू से सेंटेंस जुड़ते हैं वो नेगेटिव सेंस देते हैं। तो इसका तो वैसे आप समझ लीजिए कि इसका टू टू से नहीं जुड़ के बनेगा, लेकिन हमने जो नियम बताया है इसी नियम से बनेगा नेगेटिव वाला। तो चलिए हम नेगेटिव वाला देख लेते हैं। जैसे जो नेगेटिव वाला जो सेंटेंस है वो ये है। तो इसका सबसे पहले तो हमें सो दैट का यूज करके बनाना है। तो हमने आपको दे दिया था कि कमेंट बॉक्स में आप इसका सही लिखें। तो सो दैट का प्रयोग करके हम इसको कैसे बनाएंगे, रमेश इज सो पुअर, ठीक है ना, क्योंकि अभी हमने सो का, सो दैट का प्रयोग समझ लिया है। फिर दैट, इसके बाद में ही को कर देंगे हम, एच को स्मॉल, डी स्मॉल कर देंगे, तो he can not, he can not buy a house, ठीक है ना, बाय ए हाउस। तो ये हमने आपको बता दिया। ये तो हो गया हमारा क्या का यूज, ये हो गया हमारा सो दैट का यूज, ठीक है ना। अब हमें सो की जगह पे करना है क्या, टू का यूज, और इस दैट की जगह पे करना है हमें इस टी ओ टू का यूज। तो आपको समझ लेना है कि इसका कैसा बन जाएगा, Ramesh is too poor to, इस टू के बाद में क्या आना है, अब भी हमने बताया वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आना है, तो ही वर्ब का फर्स्ट फॉर्म नहीं है तो ये हट जाएगा, कैन वर्ब का फर्स्ट फॉर्म नहीं है तो ये हट जाएगा, नॉट वर्ब का फर्स्ट फॉर्म नहीं है तो ये हट जाएगा। तो इसका कैसा बन जाएगा, Ramesh is too poor to buy a house, ठीक है स्टूडेंट। तो I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा कि टू टू का यूज सो that की जगह पे कैसे करना है। तो हमारा जो पहला सेंटेंस था इसमें आपको करना है सो that की जगह पे टू टू का यूज। तो टू टू का यूज करके आप जल्दी से कमेंट बॉक्स को कर दीजिए फुल और जल्दी से बता दीजिए कि आपको कितना समझ में आ गया है। तो ऐसे ही हमारी वीडियोज देखने के लिए हमारे चैनल पर जो नए हैं वो हमारे चैनल RK Rai Sir को कर दीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको सारे नोटिफिकेशंस englishgrammar के आपको मिलते रहें और आप English में होते रहें इम्प्रूव्ड। तो अच्छे से आप पढ़ते रहें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद एवरीवन।